आम चुनाव से ठीक पहले तेलुगु देश्म पार्टी के दृत्व वाली सरकार राज्य में लोगों खुश करने के लिए नए नए तरीके अपना रही है। बेरोजगार ब्राम्हन युमाओं को तीस स्विफ्ट डिजायर कार दी। नाइडू ने इससे पहले एक जन्वरी को राज्य की वित्तिय एवं आर्थिक विकास दर पर एक श्वेद पत्र जारी किया। इस श्वेद पत्र में राज्य के प्रतेक परिवार को मुफ्त स्मार् स्मार्टफोन के जरिये राज्य सरकार प्रदेश के हर आम आदमी को सरकारी सुविधाई उपलग्ध कराएगी। सरकार ने पहले भी कहा था कि जीवन को आसान बनाने के लिए राज्य को 14 मिलियन स्मार्टफोन चाहिए। आंध्रप्रदेश सरकार की योजना के अनुसार ब्राम्हन वेल अफेर कॉर्परेशन दो लाक रुपय की सबसिडी देगा और लाभार्थी को गारी की कीमत की 10 फीजदी रकम देनी होगी। बाकी की रकम आध्रप्रदेश ब्राम्हन को अप्रेटिव क्रेडिट सोसाइटी वहन करेगा।